हेलो फ्रेंड्स, आज मैं Kya Wei Ying isbaar Cheat Karega का नाइन्थ पार्ट लेकर हाजिर हूँ। मैंने सोचा था ये स्टोरी का लास्ट पार्ट होगा, पर ये लास्ट पार्ट नहीं है। इसके बाद एक और पार्ट आएगा, उसमें ये स्टोरी ख़त्म हो जाएगी। फिर मैं एक शॉर्ट स्टोरी लेकर आऊँगी। मुझे उम्मीद है आप लोगों को आज की ये पार्ट भी अच्छी लगेगी। अगर स्टोरी अच्छी लगी तो लाइक और कमेंट करना मत भूलना, और नेक्स्ट पार्ट सुनने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना भी मत भूलना। दो दिन पहले जियान चेंग के साथ मारपीट करते हुए Wei Wuxian के पैर में चोट लग गई थी। उसे चलने में तकलीफ हो रही थी, पर फैक्ट्री में काम भी बहुत ज़्यादा था। प्लांट की एनिवर्सरी भी आने ही वाली थी। ऐसे तो उसके पास ड्राइवर है, पर लंजिचन ने कहा वो उसे फैक्ट्री ड्रॉप कर देंगे। लंजिचन को घर जाने की जल्दी थी, वो प्लांट के अंदर नहीं जाना चाहता था। वो फैक्ट्री के सामने गाड़ी पार्क करके Wei Wuxian को गाड़ी से उतरने में मदद करता है। Wei Wuxian ने अपने असिस्टेंट को पहले ही फ़ोन कर दिया था। असिस्टेंट मिस बाई उसका इंतजार कर रही थी। Wei Wuxian को देखकर वो आगे जाकर उसका सामान पकड़ लेती है। सारे एम्प्लॉयज उसी टाइम पर काम पर आ रहे थे। सीईओ को देखकर वो लोग गुड मॉर्निंग बोलने लगे। जुएयांग भी था वहाँ पर। एक दिन की वीकली ऑफ में उसने पर्पल लोटस के बारे में डिटेल्स में रिसर्च कर ली थी। उसे पता चला था कि पर्पल लोटस के सीईओ जियान चेंग और लन ग्रुप ऑफ कंपनीज के सीईओ लन जिचन एक दूसरे के हस्बैंड्स थे। उसने सोचा था शायद जियान चेंग के साथ इंटीमेसी की वजह से ही Wei Wuxian को ये प्लांट मैनेजर का पोस्ट मिला है, पर आज लन जिचन को Wei Wuxian का हाथ पकड़कर गाड़ी से उतारते देख उसके गंदे दिमाग में कुछ और ही आने लगा। उसने Wei Wuxian की नेकेड बॉडी को बस थोड़े देर के लिए ही देखा था। सात साल बाद भी उस पल को याद करके उसकी बॉडी एक्टिव हो जाती है। उसे लगा Wei Wuxian अपने बॉडी को यूज करके ही यहाँ तक पहुँचा होगा। जुएयांग के मन में Wei Wuxian के साथ सोने की चाहत और बढ़ जाती है। छुट्टी के टाइम जुएयांग पार्किंग लॉट में Wei Wuxian के लिए वेट करने का सोचता है, पर Wei Wuxian तो अपनी गाड़ी लाया ही नहीं था। जुएयांग अपनी गाड़ी को रोड साइड खड़ी करके Wei Wuxian के निकलने का इंतजार करता रहा। एक बहुत बड़ी गाड़ी आकर रुकती है। Wei Wuxian फैक्ट्री से निकलकर उस गाड़ी के पैसेंजर सीट पर बैठ जाता है। अब ये कौन है, वो सोचता है। उसे जियान चेंग की कही बात याद आती है, जहां वो कह रहा था ज़्यादा सेक्स करने का नतीजा। कितने सेक्स पार्टनर होंगे उसके, जुएयांग सोचता है। सिर्फ मेरे सामने ही वो अपने आप को प्योर दिखा रहा था, पर असलियत में वो तो एक बॉडी बेचने वाला निकला। अगर वो इतने सारे लोगों के साथ कर रहा है तो मेरे साथ क्यों नहीं करेगा। अगले दिन से ही वो अपने मिशन पर लग जाता है, पर वो अपनी जॉब को खतरे में नहीं डालना चाहता था। उसने एक बार सोचा कि वो Wei Wuxian को ब्लैकमेल करेगा, फिर उसने सोचा पहले प्यार से ट्राई कर लेनी चाहिए। ऐसे भी सात साल पहले Wei Wuxian को पटाना जितना आसान था, अब उतना आसान नहीं होने वाला था। पर अगर Wei Wuxian एक्सपीरियंस्ड हुआ है तो जुएयांग का एक्सपीरियंस भी तो बड़ा है। फर्स्ट स्टेप में वो फूल और लव नोट्स भेजना शुरू करता है।
नोट्स में कोई नाम नहीं होते थे, पर Wei Wuxian जानता था वो नोट्स कौन भेज रहा है। उसने उन नोट्स को इग्नोर किया और वो सब डस्टबिन में जाने लगे। जुएयांग भी जानता था कि उसके नोट्स के साथ क्या हाल हो रहा होगा, पर वो हार नहीं मानना चाहता था। वो Wei Wuxian को पटाना चाहता था, उसे नाराज करना नहीं। उसे उम्मीद थी कि धीरे धीरे Wei Wuxian का मन पिघल जाएगा, लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ। उल्टा उसके भेजे गए चीज़ें बाहर से ही वापस कर दिए जाने लगे। क्लाउड फार्मास्यूटिकल्स की ऑपरेटिंग एनिवर्सरी नज़दीक थी। लान वांगजी और Wei Wuxian की मैरिज एनिवर्सरी और प्लांट की एनिवर्सरी सेम डे पर होती है। हर साल की तरह इस साल भी उस दिन कुछ नए प्रोडक्ट लॉन्च होने वाले हैं। Wei Wuxian की आर एन डी की टीम उसी की तैयारी में लगी हुई थी, इसलिए जुएयांग Wei Wuxian से मिल नहीं पा रहा था। आर एन डी की टीम देर तक काम कर रहे थे। लेट काम करते टाइम Wei Wuxian हमेशा एम्प्लॉयज़ की सिक्योरिटी को इम्पोर्टेंस देता है। लेट निकलने वाली टीम हमेशा साथ ही फैक्ट्री से निकलती है। एनिवर्सरी के दो दिन पहले उन लोगों ने आठ बजे काम पूरा कर लिया। सब कुछ चेक करके जब वो सब लोग निकल रहे थे तब Wei Wuxian के फ़ोन में एक कॉल आ जाता है। उस कॉल को रिसीव करते करते जब वो पार्किंग एरिया में पहुंचा तब तक बाकी सब लोग चले गए थे। जुएयांग पार्किंग एरिया में चुपके से इसी मौके का इंतजार कर रहा था। Wei Wuxian के आते ही वो उसका रास्ता रोकता है। Wei Wuxian रुक जाता है। जुएयांग बोलता है, Wei Wuxian तुम मुझे इग्नोर क्यों कर रहे हो? पहले हम कितने अच्छे दोस्त थे, हम फिर से अपनी दोस्ती को शुरू कर सकते हैं ना? नहीं जुएयांग, मैंने तुम्हें पहले ही कह दिया है कि मुझे तुमसे कोई दोस्ती नहीं करनी। हमारा रिश्ता प्रोफेशनल लेवल तक ही लिमिटेड रहे तो ही बेहतर है, Wei Wuxian बोलता है। क्या तुम भूल गए हम कितने करीब थे? उस पुरानी दोस्ती को याद करके चलो आज हम साथ में डिनर करते हैं, जुएयांग बोलता है। मेरा जवाब ना है और ना ही रहेगा। अगर तुम इस बारे में फिर कभी बात ना करो तो बेहतर होगा, Wei Wuxian बोलता है। क्यों ना बोल रहे हो मुझे? क्या खराबी है मुझ में? तुम ऊंचे पोस्ट में हो इसलिए, या मैं तुम्हारे उन आशिकों की तरह अमीर नहीं हूँ इसलिए? लेकिन मैं तुम्हें उनसे ज़्यादा सुख दे सकता हूँ। तुम मुझे आजमा के तो देखो, मैं दो सौ अलग अलग पोजीशन में कर सकता हूँ, जुएयांग बोलता है। ये मेरी लास्ट वार्निंग है जुएयांग, फिर कभी तुमने मुझसे इस तरीके से बात की तो मैं तुम्हें नौकरी से निकाल दूंगा, Wei Wuxian बोलता है। अपनी पोजीशन की बहुत घमंड है तुम्हें, मुझे पता है तुम कैसे यहाँ पहुँचे हो। अगर तुम्हें मुझे नौकरी से निकाला तो मैं तुम्हारे काले करतूतों का पर्दा फांस कर दूंगा सबके सामने, जुएयांग बोलता है। कौन से काले करतूते, क्या पर्दा फांस करोगे, Wei Wuxian पूछता है। ये जो धंधा लगा रखा है तुमने अपने काम के पीछे, तुम्हें क्या लगता है मिस्टर जियान चेंग के साथ और मिस्टर लान जीचन के साथ तुम क्या करते हो मुझे नहीं पता है? ये सब करके ही तो तुम इतने कम समय में यहाँ तक पहुँचे हो, जुएयांग बोलता है।
Wei Wuxian जुएयांग के गाल पर जोर से एक थप्पड़ लगाता है। जुएयांग की गंदी बातें सुनकर वो अपना गुस्सा कंट्रोल नहीं कर पाता है। कल सुबह ही तुम्हें तुम्हारा टर्मिनेशन लेटर मिल जाएगा, तुम्हें दोबारा काम पर आने की जरूरत नहीं है। थप्पड़ खाकर जुएयांग का गुस्सा फूट पड़ता है। वो Wei Wuxian के ऊपर कूद पड़ता है और उसको गाड़ी के ऊपर प्रेस कर देता है। फिर गुस्से से बोलता है, समझ क्या रखा है तुमने अपने आप को? तुम्हें क्या लगता है तुम कुछ भी करोगे और कोई कभी भी तुम्हें कुछ नहीं कहेगा? सब तुम्हारे हस्बैंड की तरह नामर्द थोड़े ही है। Wei Wuxian उसकी बातें सुनकर अपने आप को छुड़ाने की कोशिश ना करके हंसने लगता है। मेरा हस्बैंड नामर्द है? इससे बड़ा जोक तो मैंने कभी नहीं सुना। Wei Wuxian को हंसते देख जुएयांग को और गुस्सा आता है। वो Wei Wuxian के साथ जबरदस्ती करने की कोशिश करता है, लेकिन उसे Wei Wuxian की फाइटिंग स्किल्स के बारे में पता नहीं था। उसको हैरान करते हुए Wei Wuxian उसे आसानी से काबू कर लेता है। मारपीट की आवाज़ सुनकर सिक्योरिटी वाले भी आ गए। Wei Wuxian जुएयांग को छोड़ देता है और सिक्योरिटीज को बोलता है, इस आदमी को मैं नौकरी से निकाल रहा हूँ, कल से इसे मेरी परमिशन के बिना फैक्ट्री के अंदर मत आने देना। सर, क्या हम पुलिस को बुलाएं? सिक्योरिटी गार्ड पूछता है। दो दिन बाद प्लांट की ऑपरेटिंग एनिवर्सरी है। Wei Wuxian उससे पहले पुलिस के झंझट में नहीं जाना चाहता था। वो कहता है, रहने दो। फिर जुएयांग को कहता है, फिर कभी इस प्लांट के आसपास भी नजर मत आना, दोबारा कुछ करने की कोशिश की तो मैं तुम्हें ब्लैकलिस्ट कर दूंगा और ज़रूरत पड़ी तो पुलिस में भी दे दूंगा। उसके बाद वो गाड़ी में बैठकर निकल जाता है। रात को उसके हाथ पैरों को मालिश करते हुए लान वांगजी बोलता है, ठीक किया है तुमने, पर मुझे लगता है वो चुप नहीं बैठेगा, वो फिर कुछ ना कुछ ज़रूर करेगा। ये Wei Wuxian का पर्सनल मैटर है, वो कैसे अपने पुराने दोस्त को हैंडल करेगा। क्लाउड फार्मास्यूटिकल्स के एम्प्लॉयज़ भी उसी की जिम्मेदारी है। ऐसा नहीं कि लान वांगजी कुछ नहीं कर सकता, पर उसको Wei Wuxian पर भरोसा है। बाहर वालों के सामने अपनी मर्दांगी प्रूव करने की उसे कोई ज़रूरत नहीं है। अब वो कुछ करेगा तो मैं उसे ब्लैकलिस्ट कर दूंगा। मैंने उसे वार्निंग दी थी, पर उसे अपने करियर की भी फिक्र नहीं है, Wei Wuxian बोलता है। उसके सर पर तुम्हें पाने की जुनून सवार है, तुम्हें और सावधान रहना पड़ेगा, लान वांगजी बोलता है। मुझे पाना इतना आसान थोड़े ना है, Wei Wuxian हंसकर बोलता है। ये बात मुझसे बेहतर कौन जानता है, लान वांगजी बोलता है। तुम्हारे लिए तो मैं अवेलेबल था, तुमने ही कोशिश नहीं की थी, Wei Wuxian बोलता है। रोज लव नोट्स छोड़ता था मैं तुम्हारे लिए, लान वांगजी बोलता है। ऑर्किड की खुशबू आती है मुझसे, Wei Wuxian चिढ़ाते हुए बोलता है। नहीं, तुमसे जंगल की खुशबू आती है, तुम हो भी तो बिल्कुल जंगली नेचर के, लान वांगजी बोलता है। मैं जंगली हूँ या तुम? Wei Wuxian हैरान होकर पूछता है। तुम्हारे एनर्जी के साथ मैच करने के लिए मुझे भी जंगली बनना पड़ता है, लान वांगजी बोलता है। अच्छा, Wei Wuxian हंसकर बोलता है। मुझे हमेशा डर रहता है कहीं कुछ कमी रह गई तो मैं रिप्लेस हो जाऊंगा, लान वांगजी बोलता है। तुम्हें कौन रिप्लेस करेगा, कोई है ही नहीं तुमसे बेहतर, Wei Wuxian बोलता है।
कितनों को ट्राई किया है तुमने? लान वांगजी Wei Wuxian के हाथ को मरोड़ते हुए पूछता है। आह, किसी को ट्राई नहीं की, छोड़ो मुझे, Wei Wuxian बोलता है। लान वांगजी उसे छोड़ देता है। Wei Wuxian लान वांगजी का हाथ पकड़कर उसे अपनी तरफ खींचता है। फिर अपने दोनों हाथों से लान वांगजी का चेहरा पकड़कर उसके आंखों में देखकर बोलता है, मुझे जो दिया गया था मैंने उसी को ले लिया, बाद में वही सबसे कीमती हीरा निकला। दोस्तों आज का ये पार्ट यहीं ख़त्म होता है। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना मत भूलना। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।